कि नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डारते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर नभब लॉक के गाउं हरीगड के नज़ीक टाटा 407 गन्ने से भरी ट्रॉली से चकराने के बाद पेड़ से टकराया तीन लोगों की मौत आठ थायल अम्रिस्तर कथ्वू नंगल ठाने के नज़ीक लूटेरों ने पंजाब नेश्रिल बैंक में लूट की वारदात को दिया अंचा अठ्रे लागती नकदी लूट गोए फरार और अब हल चल विस्तार से पंजाब में हर दिन सड़क हाथसों में कीमती जाने जा रही है गतरात्री श्री फतेगर साहिब से सेवा कर वापिस लौट रहे गाउं हत्थन के रहने वाले कुछ लोग टाटा 407 गाड़ी में सवार होकर जब नभबलाओ के गाउं हरीगर के नज़ीक पहुँचे तो रास्ते में सड़क पर गन्य से भरी इट्राली खड़ी थी जिस कारण टाटा 407 गाड़ी गन्य की भरी इट्राली से टकराने के बाद पेड़ से जा टक रही जिस कारण तीन लोगों की मौत हो गई और लगबग आठ लोग गायल हो गए इस दोरान जब घायल व्यक्तियों को निकाला जा रहा था तो एक तेज रफ्तार गाड़ी ने दो व्यक्तियों को कुचल दिया जिनने उफचार है तो पीज़ाई चंडिगण में रैफर किया गया है इस मौके पर थाना के स्चो गुर्पीज सिंग भिंडर ने बताया कि गन्य से भरी ट्राली चलक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उसकी तलाश शुरू कर दी है नाबसे हल्चल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट कि अजरी फाद्र पतेगाण साफ तो सेवात है आरहे है इसी टेमफोदे बेच्शा सांता पते नी की पणा बारत है है य मिन्य भाता है मुझे अएबंद का उड़ा है। अगए चार बेठे के डाएबंद का लिए है थे देख्टे टेम के नाम यह तो यह खेंगा है। मुझे देख्टे ही इस जपने अग्हें जाने हैं। कमाभण प्रजिह कि अगरिगेह दित्यर चार बेति आप अग्या है। अधने पर बासी कि थे देज़ाए प्रेटा जिरा भाए यहां ब्रेकोल आप है यह ब्रेकोल अपाइज ब्रेखों अगे रहा ते अगे रहास्ते देटी ते ट्राली गणने जरी थे जेखा अगे वे लिए गनने आडी ते और अगे वोग आगे रहा रहे थी ओ जो ज़ो हो करें तरह पिसमा जाकर रही बैचे steht आज कि अंध था ने देता नहींए था है नि दी दिंते हैं इन हुर्ड रर्ली कोधी में त्राली त्रा लयर्ब करना देटा है पर कंने हा द्हाइय ने चेडिक थेन यह बैसेज चाय अगोड Satya educati वो कोई गन्ने ओड़ी ट्राली सी जिजे नाड़ एक्सिटेंट होन करकी तो गड़ी आन बैलंस होके फर जाके द्रक्त के लगी जिजे नाड़ तिन जड़ी मौकट देर रहत हुई है इनना दे विच्छों सुरिंदर सिंग, शेर मुहम्मद ते गुर्दीप सिंग ने तिन अमरिस्टर कथो नंगल थाना के बिलकुन नजदीक पंजाब नेशनल बैंक में लगबग 18 लाक रुपई की लूट का मामला सामने आया है सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सुबह 11 बचकर 30 मिनट के करीब दो व्यक्ती जिनोंने अपने मुह कपड़े से ढकी हुए थे और उनके पास पिस्तॉल थी इन लोटेरों ने आते ही सभी को अपनी पिस्तोल की नोक पर लेकर एक तरफ कर दिया और कैशियर के पास से सारा कैश लेकर फरार हो गए गौरतलब रहे कि उक्त बैंक में पिछले 10 वर्षों से कोई सुरक्षा गार्ड मौजूद नहीं है तो वहीं थाना कत्थू नंगल की पुलिस द्वारा भी इसकी सुरक्षा की और कोई ध्यान नहीं दिया गया था इस समन्द में पहले भी कई बार कहा गया था कि इस बैंक का काफी लेन देन है और यहां पर कड़े सुरक्षा प्रबंदों की जरूरत थी वहीं घटना की सूचना मिलते ही डियासपी मजूठा, MS और लख पुलिस पार्टी सहत मौके पर पहुँच गए और मावले की जाज में जुट गए है अंबिस्वर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट कि कटना दस वाज के चिंजा कमेंट ते दो अनडेंटिफाइड परसंस जिना चेहरे रुमाल दिना टक है इसी के उन्दी हाथ से वीचे पिस्चल सेगी और पिस्चल दी नोक दे उपर गन पॉइंट दे साड़े को कैश लागे कि हैए हैट के शिर को अच्छी एक तिने को सब्सक्राइब करें देख रहे हैं किना साब लगा रहे हैं क्योंकि हटा कुछ लिया भी अज दिता भी तेहीं साब लगा कि इससे पाटिकुलर फिकरतास पावांगे एक जैक्ट हाज हम देपारे इस पता चल पाच्छी तक्रीबन 11 को जे थे पी एन बी बैंक जिड़ा विकाज यह थे गाड है नहीं यह थे बैंक देविच रैकी रूकी और ने पुरी कीती होएगी असी उस्तेय तक जा रहे हैं और राउंड 17 लैक से गरीब देव टेकन वो कैशिर को लोई लेके चले गए उससे मिने एक दो मिनट देविच ची यह जड़ा बाकिया होया है सा सब्सक्राइब करने में सफलता हसिलती है समन्द में जानकारी देते हुए DCP जसकिनन जीस सिंग तेजा ने बताया कि CIA स्टाफ की पुलिस टीम इंचार्ज SI अशोक कुमार की अगवाई में टी पॉइंटर संशाइन वेली वेलफेर सोसाइटी जालंदर में मौजूद थी कि इस दोरान सोसाइटी की और से एक नौजवान आता दिखाई दिया जो पुलिस पार्टी को देखकर मौके से भागने लगा जिसे CIA स्टाफ की टीम ने काबू कर लिया जिसकी पहचान गौरव सोनी और फगोरू निवासी गाउन दातारपुर तलवाडा जिला हुशारपुर के तौर पर हुई है उक्त युवक की तलाशी लेने पर उसके पास से 255 ग्राम हैरोईन बरामत हुई जिसके बाद आरोपी पर कारेवाही करते हुई जालंदर के था जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट पंचाब के मश्यूर गायक कमर गरेवाल के जती गाउं महमा सवाई में केंद्री एजन्स्यों की और से सुबह आठ बजे रेट की रही इस दुना लगबग आधा धरजन गाडियों में केंद्री इस रक्षा बलों के साथ ही अधिकारी यहां पहुंचे जिनकी और से जाच की जा रही है तो वहीं किसी भी अधिकारी की और से कोई भी जानकारी देने से साफ इनकार किया जा रहा है जालंदर के लतीफ पुरा में केंद्री उद्योग राच्य मंत्री सोम प्रकाश और पूर्व कैबिनेट मंत्री मनोरंचन कालिया लोगों से मिलने के लिए पहुँचे इस मौके पर लोगों ने केंद्री मंत्री के साथ अपना दुख सांचा किया गौरतलब रहे कि 9 दिसंबर को माननी हाई कोट के आदेश के बाद लतीफ पुरा में 75 वर्षों से अवैद रूप से बने घर गिराद ये गए थे जिसके बाद से वे लोग सड़क पर टेंट में रहने के लिए मजबूर है वहीं इस मौके पर केंद्री उधियो गराच्य मंत्री सोमपरकाश ने कहा कि जालंदर के लतीफ पुरा में पहुंच कर उन्हें बहुत दुख हुआ यहां लोग टेंट में सोने के लिए मजबूर है जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट वर्ष 2024 के सांसत की चुनावों को लेकर लगातार ही भारतिय जंता पार्टी की और से अपने निताओं को जिम्मेदारियां देकर नवाजा जा रहा है कुछ मीने पहले गुर्चरन सिंग तोडा के पोते कमर वीर सिंग तोडा भाचपा में शामिल हुए थे जिसके बाद अब उन्हें भारतिय जंता युवा मोर्चा का राच्यो प्रधान नियुक्त किया गया है और नतमस्तक होने के बाद नवन युक्त राच्य प्रधान कमर वीर सिंग तोड़ा ने कहा कि भारतिय चंता पार्टी की और से जो जिम्मेदारी उन्हें सौंपी गई है उससे वे पूरी तंदही से निभाएंगी वे वही गुरू का शुक्राना करने के लिए सचकंश्री दर्बार साही में नतमस्तक होने के लिए पहुंचे हैं इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारतिय चंता पार्टी हर एक को अपने साथ लेकर चलती है और पंजाब की तरक्की के लिए भारतिय चंता पार्टी हर एक संभ गिजार करना है नतमस्तकोना है तवज वह शीरवाद लेकि अगे पंजाब विच कम करांगे आस करना गी परमातमा साथे सिरुते शीरवाद बढाके रखे गा ते शी पंजाबिया दिए सिक्खा लेए असी पूरा बीजेपी पीजेपी यूथ राल मिलके कम करें यसी पंजाब लई सारे अनुना लेकर राल मिलके कम करांगे जी कहन दिया गला कुछ होर हों दिया ते कम करन दिया गला कुछ होर हों दिया असी सारे राल मिलके पंजाब दी बैतरी लई यसी कम करांगे शहर में हर समय ट्रैफिक पुलिस स्कूली बच्चों और लोगों को ट्रैफिक नियमों के बारे में जाग रुक करती रहती है। जिससे शहर में हो रहे सड़क हाथसों को रोख सके। इसी कड़ी में जाल अंदर ट्रैफिक पुलिस की तरफ से NCC बच्चों के साथ मिलकर समिधान चौंक में ट्रैफिक नियमों की उलंगना करने वालों को गांधी किरी दिखाते हुए गुलाब का फूल और हेलमेट देकर नियमों के बारे में जाग रुक किया गया इस दुरान स्पी ट्रैफिक कमल प्रीट सिंग चाहल ने बताया कि स्टी कॉलिज के NCC के बच्चों के साथ मिलकर लोगों को ट्रैफिक नियमों के बारे में जाग रुक कर हेलमेट भी बांटे गए उन्होंने जनता को यह संदेश भी दिया कि लोगों को ट्रैफिक नियमों की पालना अपने परिवार को देखते हुए करनी चाहिए ना कि पुलिस या चालान से बचने के लिए खाना पूर्दी करनी चाहिए वहीं प्रतिबंदित हेलमेट बाटने समंदी जब SP ट्रैफिक कमल प्रीट सिंग से बात की गई तो उन्होंने बताया कि यह हेलमेट स्कूली बच्चों की तरफ से लाए गए है उन्हें भी जागरू किया गया है कि यह हेलमेट प्रतिबंदित है लेकिन कुछ भी ना होने की बजाए कुछ तो होना चाहिए जालंदर से पंकच शर्मा की लिपोर्ट जो ट्रैफिक लाइट को तोड़ के जा रहे हैं हम उनको भी रोक के बोलते हैं कि आप ना तोड़ो देखो लोगों को अगर आप मूझ बानी बोलोगी तो वह तो ऐसे समझेंगे नहीं अगर हम उनको घात में कुछ पकड़ाएंगे तभी उनको जाके जाके समझ आएगा कि उन्होंने में को हमें यह रोज दिया था हमें याद रहेगा कि हमने आगे से ट्रैफिक रोल नहीं तोड़ना बिलकुल जी अज ट्रैफिक दासी अवेर्नेस केमप से चला रहे हैं यह जाल अंदर के लतीफपुरा के पास ती नौजवान बुलेट मोटर साइकल के पठाके बजा कर हुलडबाजी कर रहे जब पुलिस ने उन्हें रोका तो वे लोग पुलिस सदिकारियों के साथ बत्तिमीजी करने लगे और देखते ही महाल गर्मागिया उक्त नौजवान पुलिस के साथ ही धक्का मुक्की करने लगे जब पुलिस उने गाड़ी में बठा कर पुलिस स्टेशन ले जाने के लिए अंदर बिठा रही थी तो इस दोरान वे पुलिस के साथ ही बिढ़ गया इस मौके पर डी सीपी जगमोहन सिंग ने कहा कि फीनों लड़कों को राउंड अप कर लिया गया और पुलिस स्टेशन ले जाकर जांच पी जा रही है जालंदर से पंकट शर्मा की रिठा कर देखो अल्टिमेटली है कोई बाइक ते जड़ी वाइलेशन कर दे सी ट्रैक वदी वाइलेशन उस बंद दे बेचेड़ा हैगा इनना नो जड़ा एसचोस हाव बलों रेस्ट किता गया हैगा इनना ते गड़ा मेडिकल कराके जो बंदी करनों नहीं कारवे किती जगए मौरिंडा के वाइड नंबर 11 निवासी सुधीर कुमार जोकी सुनार की दुकान में गहनों की साफ सफाई का काम करते हैं उनके घर में शौट सर्किट की वज़े से आग लगी जिस कारण घर का सारा सामान जलकर राख हो गया इस घटना की सूचना फाइर ब्रिगेट को दी जिसके बाद फाइर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर कड़ी मुशक्कत से आग पर काबूबाया ते आग यसी आग दे कपूबाया ते अग बहुत शीगी ते आग होणकर कैसी पूराय जोर लाया करते बंदे कपूब अब दूखान ते था जी दूखान ते मेनों बीर दस नहीं जाके प्रेकर तेखुना आया है अम्रिस्तर के हाल गेट के बाहर एंटी क्राइम एंड अनिमल प्रोटेक्शन एस्सेशन के सदस्यों नी देशी मांचा बच्चों को बंटा और चाइना दोर से हुने वाले नुकसान के बारे में भी बताया इस मौके पर एस्सेशन के राष्ट्री अध्यक्ष डॉक्टर रोहन महरा ने बताया कि चाइना दोर हमारे पक्षियों और इंसानों के लिए काफी घहतक है जिससे कि आए दिन ही कई पक्षी पेडों पर इस दोर से जिंदगी औ और चाइना दोर का बाइकाट करने के लिए कह रही है उन्होंने सरकार से इसे पूरी तरह से बंद करवाने की मांकी है अमरिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला के लिपोर्ट मौता मी हो रही है ने आज आसी अमरी सर हाल गेड़े वेज़ पर टेस्ट किता है जैदे वेज़ सा डिनाल है छोटे जड़े बच्चे ने ओनाने जखमी पक्षियां दावी रूपता रन कीता है कि लोकी जागरु को ना पिकिस तरीके देनाल जड़े है पक्षी भी का एल जड़ा ओधनाल ही पतांग बाजी जड़े केती है तो पदार आज आज आपा इसका रहे है जाना जाना जान दिया ने आज आसे बच्चे बनाएं जिना नूमरी पक्षी वर्डूपता रूपता है दुर्गा विहार वेलफेर सोसाइटी की और से जानंदर की विकास पूरी में सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक मेडिकल केम्प लगाया गया इस केम्प में भाजपा के राज्य जनरल सचिव राजेश बागा ने बता और मुख्य थी जबकि पूर्व सीपी पूर्व कैबिनेट मंतरी मनुरंचन कालिया भाजपा निता क्रिशनलाल शर्मा राजीव निंग्रा और एसे चो नवदीब सिंग ने विशेश रूप से शर्कत की इस मौके पर संस्था के प्रमुख राजेश ठाकुर मौन्टी अरुन अगरवाल राकेश और लवदीब स की गई है इस के दौरान गरीब तथा जरूरत बंदों के एसीची और शूगर के टेस्ट भी निशुल्क किये गए चाल अंदर से हल चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट अज अज अधर एस सथी आज है जिए दौर्गाविहार मयल फे ससाइटी परनों विकार फुरी रिजट एक मैडिकल केमधा ωिअजन किलता गया है मेडिकल केम जिया हो सबाइजी कर पाद राल मिठके काम करती हैं उसे तरह अचे साठा मेडिकल केम जा हो जानसिगा बुदे विच मुख में महमान वज्जों शिरी परमोज जी, आरसे सितों, शिरी केडी पंडारी जी, शिरी मंजीत बाली जी, सारे जाने अपने सदस्यान दे नाल पहुंच के एते सदा मार्डेशन करना ऐसी, असी उन्हों दा भी बहुत बहुत आन वर्द कर देयां, इस केम अमर हरी मंदिर में बाजार बस्ती दानिश मंदा से 72 वार्षिक निश्वलक, वैशनो देवी यात्रा के लिए 80 के करीब माभक्तों का जथा, ट्रेन के माध्यम से पंडित मदन मोहन जोतिश की अध्यक्षता में रवाना हुआ, इससे पहले विदिवित अमर हरी मंदिर में पुजार जना, आस्टीरिया, निवासी, नराई, प्रमोंध, महंदी रत्ता के भाई समाज सेवक रविंदर महंदी रत्ता, शिफुरी मंदिर के वाईस चेर्मेन राकेश कश्यप, पंडित मदन मोहन जोतिश के कर कबलों से की गई, जिसके बाद यात्रा में जाने वाले जन्डे की इलाके में फेरी निकाली, तो वहीं जगे जगे इस यात्रा में जाने वाले माभक्तों का सम्मान समरों वह मंच लगा कर भवे स्वागत किया गया, गौरतलब रहे कि हर वर्ष की तरह हैं, इस वर्ष भी हर मुश्किलों के दौर में वर्दान बनकर समाज की आस्टीरिया निवासी प्रमोध महंदी रत्ता का इस यात्रा के लिए प्रमोख योगदान रहा, फिलहाल उद्योगपती प्रमोध महंदी रत्ता आस्टीरिया में ही है, लेकिन उनके भाई रविंदर महंदी रत्ता ने उनके सारे कारे संयुक्त रूप से अपनी सेवा के माध्यम से जारी रखते होई यात्रा से पहले करवाए गए सम्मान सामरों में यात्रा में जाने वाले हर माभक्त को एक एक कंबल खाने पीने की समगरी निशुल्क भेंट कर इस यात्रा को रमाना किया इससे पहले मेन बाजार बस्ती दानिश्मंदा में माभक्तों की तरफ स महंदिरत्त राकेश कश्यप महितरोड़ा अनमोल निखेले पार्षतपती एडवोकेट सजीप वर्मा शामलाल शर्म आरुण शर्मा विनोत कुमार अनिन शर्मा शामलाल टुलसी राम काका स्ट शाम सुन्दर शर्मा पंडित भोलानात शर्मा कर्नेल सिंग विजे कुमार सहत बड़ी संख्या में माभगतों पस्तित रहे जानंदर से हल्चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट इना सारे पक्तानी मंदी मुराद परिपोर्ण करें इससे तरव शुब कर्म कर दे रहें समय बतीत कर दे रहें तंदा खर्च कर दे रहें जै माता दी जै माता दी जै माता अपने आपने बस्ते लाके दांश्मता दी शंकतिन लेकर जाने हैं और मैं सारी संबर्बाइस नो बोग जादां बहुत मुबार्ग बार्गा और बता ही दिना और जड़ाक लाके थिनने पलेदा काम कर दे यह हैं पर संगय देनी भेर कर दिया और उना दिवा सभल जात्रा दिया ना महाराना यागी काम ना करता हुआ उसाब ने पर फेर दुवारास आप पर लोगो दालो खास होते और बाउशीतर विजी वालो जिना दा मेशा जाट दे प्रयावदा ना दा प्रेम रहावे परमादनी ये पंडर जी महारास और आयो संगत जयमाता दी जयमाता दी अला ताला लगवदा आई देना मंदर परनुदा कमिटी नो उस्तो बाद मेंधी रता परवार ना परमोद मेंधी रता अर्विंदर मेंधी रता राम लखन दे जोड़ी है कि येदे समूच्चे अपने बस्यां श कराम होवे चाहिए बिडे एंटिया प्रोपावना अनिन वघर्वेज इंथ जैरा शांड़ान दीज से होवे शाहिए किसे मातर बनांता यह बहुत इस द्यालूपावना अंनी नर्मतार आ कि हैंना स ouvks करदेनन हुं अज धी जयात्रा जारहि में अपने वलों अपनी पस्तिन वासिया वलों इस मंदर प्रणुने कमेटियों परंपिता प्रमात्मा के ही बेर्दी गर्दा की में तरी प्रवार जो नर्मता है जो प्यार है जो इनादा आपसी सतकार है ए राम लखने जोड़ी इस तरह बनी रवे और हमा सड़े दैनिक्स जो इनादा आपसी अपने वलों अपनी बस्तिन वालों नर्मात्मा को तन्दादे है और आस कार दे है इसी तरह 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 पंड़जी फेह जान जैमाता दी हो प्यार आपसी प्रात दादी जोड़ी है इसी तरह अपनि बादिए जान जुठी हो कि सबस्तिर के अचार प्रणी करें में जायरा जोड़ीं जोड़ी है concern is LOL जोड़ीरीं पहोब्सित प्रणी जोड़ीस आप हैma सण जोड़ीक्ति करीन जोड़ीग्तिस आरे समाज वेद मंदिर मॉडर हाउस में स्वर्गिये जैदेव राज गंगुत्रा की छटी बरसी के मौके पर शर्धांजली समागम का योचन किया गया जिसकी शुरुआत पवित्र हवन यग्ये के साथ की गई इस मौके पर वैदिक प्रवक्ता आचार्य सुरेश शास्त्री की और से हवन यग्ये में आहूतियां डलवाकर यग्ये को संपूर्ण करवाया गया और मुख्य वक्ता ने स्वर्गवासी जयदेव राज गंगोत्रा की जीवनी पर प्रकाश डला इस हवन यग्य में मुख्य जमान के तौर पर स्वर्ग वासी, जय देव राज गंगोत्रा की धरम पत्री, कमला रानी गंगोत्रा, एड़ोकेट ओम गंगोत्रा, मोनिका गंगोत्रा, धरमवीर गंगोत्रा, गीता, धीरच कुमार, पृती देवी, राज कुमार, मीना कुमार राकेश कुमार, रजनीबाला, धर्मेश गंगोत्रा, सुधेश रानी, शतंबरा, प्रवीन कुमार, सत्यार्थ गंगोत्रा, सिधार्थ गंगोत्रा, तेजस्वी गंगोत्रा, आर्यन, रिशी, गाहितरी, जया, मोनिका, सोनिका, साक्षी, देव्यानी, विकास, अभे, सोफ् सुशांत जय वर्धन देव जय प्रियंका ने आहुतियां डाली हमन्यके के बाद भजन गायक सुरेंद्र आर्या ने अपने सुरील्य भजनों से सभी को मंत्र मुक्त किया अंत में व्यादिक प्रवक्त आचार्य सुरेश शास्त्री ने प्रवचन करते हुए स्वर्गी जय देव राजगंगुत्रा को शर्धांचली बेंट की इस अफसर पर स्टीएज सेकेटरी कमल जीत तनेजा हरीश तुली आशा तुली मेजर सिंग हर मिंदर संधु तजिंद्र धालीवाल ब्रिज कुमार रजनीबाला राजीव रत्न दिनेश जसी निश्पक्ष सरीन शैफा अलिया रोडा सहित सभी सदसेकंड मौचूद रहे जालंदर से हल्च्वल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट अग्लाय धन्नममा ओं सोम्य स्वआः एदम स्वआई धन्नममा ओं प्रजापत ये श्वआः एदम प्रजापत ये धन्नममा इड़ी झाँ झाल स्रीष्टिके अनिमोगे पातारती जो बगवागे पानाता स्रीष्टिके अनिमोगे पातारती जो बगवागे पानाता गई पुशल कानी करही से जोल का निर्वाता जिसकी मर्दी बिना जगत में परका तक नहीं इंता दिवे आदमादे ऐसी पुन्य आदमादे भरती बहुत कम पैदा हुआ गया उनकी नदर और मेरी कलम चला जाएंगा जब मैं छोड़कर इस आश्याने को वफाय याग आएंगी मेरी कभी समाने को जहां विवेत की चर्चा होगी लोग याद करेंगे इस दिवाने को ऐसी पूर्टी पे कहलेगा है उन्नी दिसंबर जब आता है तब तेरी याद दिलाता है उन्नी दिसंबर जब आता है तब तेरी याद दिलाता है मन में गम और आँखे न बहुत कुछ कह जाता है तो आज बने ही सुर्गे सिरी जै देवराज किंगोंतरा जी भौधिक शरीर की रूप में हमारे बीच में नहीं है उनका भौधिक शरीर बने ही नश्ट हो गया है प्रन्तु उनका जो यस रूपी शरीर है जो अच्छे कारियों के बारा उन्होंने समाज में यस प्राप्त किया था समाज में ख्याती प्राप्त की थी उस ख्याती के कार आज भी वो लोगों के दिलों में जिद्दा है क्योंकि उन्होंने अपने जीवर में ऐसे कारे किया है जो कभी बढ़ नहीं सकते गुण्डा तत्व प्राइब गुंडा तत्वों पर नकेल कसने के लिए पुलिस प्रिशासन की और से विशेश मोहिम चलाई गी SSP अमरिस्तर देहात स्वपन शर्मा के दिशा निर्देशों के अनुसार इलाके में किसी भी गुंडा तत्वों को सिर उठाने नहीं दिया जाएगा जिसके चलते वालमी की चौक जंडियाला गुरु में विशेश नकाबंदी की गई इस मौके पर DSP हेड़कॉर्टर गुरमीत सिंग ने बताया कि जंडियाला गुरु शहर में बाहर वा अंदर 6 जगयों पर नके लगाए गई है उन्होंने कहा कि जो लोग क्राइम करते हैं उन्हें रोकने के लिए और गुंडा तत्वों पर नकेल कसने के लिए ये नकाबंदी की गई है इस दुरान दोपहिया वाहन चालकों की चेकिंग भी की गई वहीं उन्होंने शहर वासियों से अपील की कि हर बाजार में एक चौंकीदार जरूर रखे जंडियाला गुरु से हल्चल के लिए अशुनी शर्मा की रिपोर्ट जोने अपार मान पानसर्याइटी जये अपनी पैनीशद रखे तरह रिप्रेव के लिए धेए लिएर में उन्हों उन्हों है तकी जाँट्य विखा लुकलारीड जार्म एपार टूर्ड शुनीटार्व से पारेम और्य माद्याट अचिए वालम गलम पाया जाना के लोकां दे बेचे इस रख्या दी पाहुना पैदा कंदी ऐसी चैंग करा रहे हैं गया जैसी कोशिश करांगे लगातर ही चैंग क्या जिए लगे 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 वी होना है जिड़े कोई बिना काई दो मोट से लगी करते हैं जा कोई गोर है गया अशी उन्हों फटके बंद भी कर रहे हैं और अबंत में हल्चल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से नभब लॉक के गाउं हरीगड के नजदीक ताटा 407 गन्ने से भरी ट्रॉली से चकराने के बाद पेड़ से चकराया तीन लोगों की मौत आठ थायल अम्रिस्तर कथ्वू नंगल थाने के नजदीक लूटेरों ने पंजाब नेश्विल बैंक में लूट की वारदात को दिया अंचा अठ्रे लागती नकदी लूट वोए फरार इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्थ होती है और तासा चौनकरी के लिए देखते रहे हैं हल चल झाल